आज हम बहुत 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 ज़्यादा खुश हैं क्योंकि आज हमारी फ़र्स्ट पेमेंट आ चुकी है, वो भी इसी मशरूम की रेसिपी की वजह से। हमने पहले आपके साथ मशरूम की रेसिपी शेयर करी थी, उसमें मिलियन व्यूज़ आ चुके हैं। उम्मीद करती हूँ आप भी इसमें इस तरह से हमें प्यार देंगे। हम आगे आपके साथ आपके साथ व्लॉग या फिर शॉर्ट्स में उस रेसिपी को ज़रूर शेयर करेंगे, जिस वजह से हमारी फ़र्स्ट पेमेंट आई है। बताएँगे किस तरह से हमारी उसकी पेमेंट आई है। तो चलते से स्टार्ट करते उसी खुशी के साथ इसे बनाएँगे, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से, बिल्कुल डिफरेंट अंदाज से इसे बनाने वाले हैं, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो हमने क्या करा है, एक ले लिया है पैन या कढ़ाई, कुछ भी ले लेंगे। इसमें चार पाँच चम्मच तेल डाल देंगे और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम करीबन मशरूम ले लिया, बिल्कुल फ्रेश मशरूम है, बिल्कुल साफ़ वाला है, कोई भी इसमें डस्ट वगैरह कुछ भी नहीं है। तो इस तरह से मशरूम ले लिया। मशरूम को हम क्या करेंगे, वॉश कर देंगे अच्छी तरह से, धुल के हम एक तरफ किनारे रख देंगे। चलते हैं कढ़ाई की तरफ या पैन की तरफ। तो इसमें धुआंधार तेल को हमने गर्म कर दिया है। कोशिश करें सरसों का ऑयल लेंगे तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो खड़ा प्याज ले लिया है हमने, दो बड़े बड़े टुकड़ों में हमने प्याज को काट दिया इस तरह से। दो प्याज ले लिया है और एक हरी मिर्ची को ले लिया है, एक अदरक ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे लहसुन की कलियों को भी डाल सकते हैं। तो हमने स्किप कर दिया है। तो यहाँ पे हम क्या करें, हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा कुक करना है ऑयल के साथ। उसके बाद हम आपको बताते हैं हमने इसमें क्या करना है। इतना टेस्टी, इतना लाजवाब, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं ना इसे हम, आप उंगली चाटते रहते हैं, गारंटी दे रहे हैं हम आप इस बात की आपको। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया है, एक बड़ा साइज़ का टमाटर या फिर एक या फिर दो ले लेंगे, अगर छोटे हैं तो दो लेंगे, अगर एक बड़ा है तो एक ही लेंगे। तो टमाटर डाल देंगे इसमें, तो इसे भी हल्का सा भून लेंगे। जिस तरह हम कर रहे हैं ना बारी बारी कर कर, इस तरह से सारी टिप्स फॉलो करेंगे ना, बिल्कुल उंगली चाटते रह जाएंगे, गारंटी के साथ कर रहे हैं। घर में सभी गेस्ट, घर में बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो या फिर घर में कोई मेहमान आए, उंगली चाटते हुए रह जाएंगे, इतना गजब का बनने वाला। तो लिड लगा दी थी, लिड से हल्का स्टीम से भी पक गया है, ऑयल से, ऑयल के साथ थोड़ा भुन भी गया है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा देर में पका लेंगे। बस हमें यहाँ पे क्या करना है, अच्छे से कुक करना है, इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, अच्छे से ऑयल में से कुक करना है। हम थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे बीच बीच में, बिल्कुल गल जाए इतना कुक करना है। प्याज भी टमाटर भी अच्छे से गल जाए इतना इसे कुक करना है। अब हम थोड़ी ही देर में दोबारा इसमें लिड लगा देंगे। थोड़ा सा इसमें कसर बाकी है, हल्का सा गला नहीं है तो इसमें लिड लगा दिया है और थोड़ी ही देर बाद दोबारा से चेक करेंगे हमारा कितना पका है। तो देख लीजिए ऑयल आपको दिख रहा है, बिल्कुल गला गला सा है, टमाटर भी प्याज भी सब अच्छे से गल गया है इस तरह से। बस यूँ ही चाहिए हमें, बस अच्छे से इस तरह से पक गया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, गैस को कर देंगे बंद और उसे ठंडा होने देंगे। इस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ गैस बंद करके किस तरह से दिख रहा है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा, बिल्कुल गला हुआ सा, बस इस तरह से ही हमें चाहिए। जिस तरह हम आपको दिखा रहे हैं ना, बस ठंडा होने के बाद बिल्कुल अच्छा सा हो जाएगा, बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनाने के लिए। तो बिल्कुल मैजिक वाले ट्रिक है, बिल्कुल डिफरेंट। इस रेसिपी को आपके साथ पहले किसी ने शेयर नहीं करा होगा, जिस तरह हम बना रहे हैं ना बिल्कुल डिफरेंट अंदाज से, इस तरह से किसी ने शेयर नहीं करा होगा, तो इतनी गजब के बनाने वाले हैं। तो बस इसे हम ठंडा होने के लिए एक साइड रख देंगे, जिस तरह हमने आपको बताया इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे एक तरफ। तो बस ये हो गया है।
तो दूसरी तरफ़ चलते हैं, हमें यहाँ पे ले लिया वॉश करके अच्छे से साफ़ करके मशरूम ले लिए हैं। तो आपके पास मशरूम छोटा है या बड़ा आप देख लीजिए, अगर बड़ा साइज़ का है तो उसे दो पीसेस में कट करेंगे, अगर छोटे हैं तो चार पीसेस में करेंगे। जो इसका ऊपर का डंठल है ना, हल्का सा ऊपर से निकाल देंगे। अगर गंदा हो रखा है या डंठल सी सूखी लकड़ी की तरह तो थोड़ा इसे निकाल देंगे। बिल्कुल भी खाने में नहीं लगता अच्छा, बिल्कुल अजीब सा हो जाता है लकड़ी की तरह। तो हम क्या करेंगे, हल्का सॉफ्ट वाला इसे रहने देंगे, लकड़ी वाला निकाल देंगे। तो इसके क्या करेंगे, ये बड़ा साइज़ का मशरूम है तो इसे हम क्या करेंगे, चार टुकड़ों में इसे डिवाइड कर देंगे इस तरह से। आप देख लेंगे क्वांटिटी अपने हिसाब से मशरूम का साइज़ किस तरह से चाहिए। थोड़ा चेंज हो जाता है, थोड़ा सा छोटा साइज़ का हो जाता है पकने के बाद मशरूम। तो हम इस तरह क्या करेंगे और थोड़ा सा चार पीसेस में काट देंगे। बड़े टुकड़ों को हमने चार में और छोटे टुकड़ों को हमने क्या करा है, सॉरी बड़े टुकड़ों को हमने चार टुकड़ों में काट दिया, छोटे वाले को हमने दो टुकड़ों में काट दिया है। तो यहाँ पे देखते हैं अच्छे से ठंडा हो गया है फ्राई पैन में ये। तो यहाँ पे क्या लेंगे, मिक्सी का जार ले लेंगे और इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना चाहिए फ्रेंड, बिल्कुल फाइन दरदरा नहीं, बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाएंगे। ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे, गर्म में नहीं पीसेंगे। हल्का ठंडा हो गया है ना ये, बस इतना ठीक है। तो इसका ढक्कन लगा देंगे और तुरंत इसे पीस पीस देंगे हम। ढक्कन लगाने से पहले सॉरी हम आपको बताना भूल गए, तो यहाँ पे हमने ले लिया तीन से चार हम यहाँ पे लेंगे काजू, जिससे इसका पेस्ट में काफ़ी अच्छा बिल्कुल रिच टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे काजू ले लेंगे, काजू नहीं है आपके पास तो यहाँ पे आप बादाम भी डाल सकते हैं, तो ऑप्शनल है, जैसा आपको पसंद है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल फाइन हो गया है ना, पीस के तैयार हो गया है। अभी कलर बिल्कुल लाइट ही लग रहा होगा, तो कोई बात नहीं, आगे हम आपको मैजिक बताने वाले हैं। तो उसी पैन को हमने ले लिया है जो हमने यूज़ करा था ना अभी, बस उसी पैन को ले लेंगे, क्यों दूसरा बर्तन गंदा करना है तो इसी बर्तन को हमने ले लिया है। तेल में डाल दिया तीन चार चार चम्मच, और तेल गर्म होते ही हमने इसमें प्याज डाल दिया है, बड़ी इलायची डाल दी है, स्टार फूल डाल दिया, तेज़ पत्ता डाल दिया, दो लौंग, दो दो काली मिर्च और इसमें दालचीनी डाल दी एक पीस। तो यहाँ पे हमने नमक डाल दिया, एक बड़ा चम्मच नमक डाल दिया है, धनिया पाउडर डाल दिया है इसमें एक चम्मच, आधी चम्मच इसमें गरम मसाला डाल दिया है। इसे हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस इसे हल्का सा सोटी करना है इस तरह से हम कर रहे हैं। तो अभी आपको लग रहा होगा ब्लैक कलर का दिख रहा है, कोई कलर नहीं है इसमें, बिल्कुल बेकार सा लग रहा है। तो अब मैजिक दिखाने वाला है, हल्का सा सोटी करने के, हल्का सा पकाने के बाद हमको दिखाएंगे। हल्का सा प्याज भी भुन रहा है इसमें, तो बिल्कुल मैजिक वाला ट्रिक है, सब ज़रूर बनाइए, हम आपको बार बार कह रहे हैं। तो यहाँ पे डाल देंगे हल्का सा भुनने के बाद आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हमने हल्दी डाल दिया और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर इसे डालेंगे इससे इतना बेहतरीन कलर आएगा। तो ध्यान रखना आपको स्टार्टिंग में ऑयल में नहीं डालना है प्याज के साथ, मसालों के साथ, तो बिल्कुल इसका कलर बिल्कुल डार्क हो जाएगा, जला जला सा टेस्ट लगेगा। तो इसे एंडिंग में ही डालेंगे, बस हल्का सा भुनने के बाद जब भुन जाए प्याज तब डालना है, बिल्कुल जलाना नहीं है इसे। कश्मीरी लाल मिर्च तुरंत जल जाती है तो जलाना नहीं है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे मटर, एक कप हमने मटर लिया है, बिल्कुल फ्रेश मटर है, सीजन में आपको पता है अभी अच्छी सी फ्रेश मटर, मीठी मटर आ रही है, तो वो हमने लिए है। तो आप स्टोर करी हुई मटर भी ले सकते हैं, मगर हल्का सा उसमें थोड़ा कच्चा टाइट सी होती है मटर, तो इसलिए हमने सॉफ्ट वाली ली है। तो इसी के साथ हमने इसमें मशरूम भी डाल देंगे, मटर और मशरूम को दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसमें हल्का सा मॉइस्चर होता है, हल्का सा पानी भी ऑयल के साथ छोड़ना शुरू करेगा तो मगर इसे थोड़ा सा पकाना ज़रूरी है मशरूम को और मटर को। हल्का सा भून लेंगे इसमें ऑयल के साथ। जब भूनते रहेंगे ना तो थोड़ी थोड़ी देर में पानी भी काफ़ी ज़्यादा छोड़ने लग जाता है, तो घबराइए नहीं, बस पानी छोड़ने दीजिए, बस थोड़ा सा भूनना ज़रूरी है। एक से दो बार, दो से तीन मिनट तक इसे ज़रूर भूनेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसे ढक्कन लगाने के बाद देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी पानी भी आ गया है, मगर कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे हम लाल मिर्च डालना भूल गए थे, तो आधी चम्मच इसमें लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। जैसे आपके घर में खाना पसंद करते हैं ना मिर्ची, बस उस तरह से आप डाल सकते हैं। तो हमारे इसमें मत जाइए, अगर कम खाते हैं तो कम भी डाल सकते हैं, ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा भी इसमें डाल सकते हैं। बिल्कुल रिच टेस्ट आएगा इसमें। तो देख देख सकते हैं, देखने में कितना कितना कलर इसका बेहतरीन कलर आ गया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला, ढाबे वाला, ऐसा भी कहे, बिल्कुल बाजार जैसा टेस्ट आ गया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अच्छा सा भुनने के बाद हम क्या करेंगे, जब हमने प्यूरी बना के रखी है ना टमाटर प्याज की, उस प्यूरी के इसमें डाल देंगे। ये प्यूरी हमने आपको बताया है पहले अच्छे से पकानी थी, तो अच्छे से पकाने के बाद इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक दो उबाल आते ही इसे बंद कर देंगे, क्योंकि पहले से पकी है, इसे ज़्यादा से हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कम पकाएंगे तो इसे पकाने की फिर ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो कम पकाया हमने इसे काफ़ी अच्छा पकाया है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हमने डाल देने से एक से दो कप इसमें पानी। ध्यान रखना पानी जब भी डालेंगे तो अच्छा गर्म पानी डालना, बिल्कुल हल्का नहीं, अच्छा गर्म पानी डालना ताकि इसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब ना हो। अच्छा सा उबाल आने देंगे। अगर आपको किस तरह से ग्रेवी खानी है, हम थोड़ा चावल के साथ बना रहे हैं, थोड़ा पतली ग्रेवी वाली ही बना रहे हैं। अगर रोटी रोटी नान चपाती किसी के साथ भी बनाते हो, हल्का सा गाढ़ा बना सकते हैं, इसमें पानी की क्वांटिटी कम कर सकते हो। तो हम तो चावल के साथ बना रहे हैं तो इसमें लिड लगा देंगे और इसे थोड़ा सा एक दो उबाल आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पे एक दो उबाल आ गया है इसमें, देख सकते हैं। और पकते पकते काफ़ी थिक हो जाती है, जैसी ठंडी होगी ना काफ़ी ज़्यादा थिक होने लग जाती है, तो घबराइए नहीं। तो यहाँ पे हमने कर दिया गैस को बंद, देख सकते हैं अभी काफ़ी थिक लग रही है और जैसे जैसे ठंडी होगी ना और ज़्यादा इसमें थिकनेस आनी शुरू हो जाएगी। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्ज़ी मशरूम मटर की, है ना, बिल्कुल गजब की। तो अभी रुकिए रुकिए, अभी जाइए कहीं नहीं, हम आपको दिखाते हैं अच्छे से पकी है नहीं। तो देख सकते हैं बिल्कुल मटर बिल्कुल गला हुआ है, बिल्कुल सा अच्छा सा पका हुआ है। तो मशरूम भी आपको दिखा देते हैं, काफ़ी ज़्यादा गर्म है, थोड़ा ठंडा कर लेते हैं पहले इसे, काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो हम आपको हाथ से तोड़ के दिखा रहे हैं, चम्मच से बिल्कुल भी नहीं। तो आप बोलेंगे चम्मच से तो टूटेगा ही, मैं हाथ से देखते बिल्कुल अच्छे से गल गया है, बिल्कुल भी इसे बिल्कुल हार्ड नहीं है। तो मशरूम मटर दोनों अच्छे से पक गए। तो यहाँ पे डाल देंगे एंडिंग में थोड़ा सा अच्छे से मलाई को हमने फेंट के ले लिया, चाहे आप क्रीम भी ले सकते हैं, थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है इससे, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला स्टाइल का लगता है इस तरह से। थोड़ा आखिरी में डाल देंगे धनिया पत्ती काट कर डाल देंगे, जिससे इसकी खुशबू काफ़ी बेहतरीन आए। तुरंत इसमें लगा देंगे ढक्कन ताकि अच्छे से इसकी खुशबू धनिया की इसी के अंदर है, बाहर ना निकले। तो यहाँ पे हमने गर्मा गर्म सर्व कर रहे हैं बढ़िया सा मटर मशरूम की रेसिपी। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको, अगर पसंद आई तो सच में फ्रेंड्स लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, और हमारे चैनल को पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में घंटे का बटन जरूर दबाना है, जिससे क्या होगा जब भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे ना तुरंत आपके पास हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन पहुँचता रहेगा। ऐसी खूब सारा प्यार देना। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स आपके साथ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए friends thanks for watching, bye bye.